हलो दोस्तो मैं हूँ रागवेंद आप सभी का competition community में सभागत करता हूँ हम लोगोंने computer generation पर detail से चर्चा कर ली थी उसमें साथ-साथ question भी कर लिये थे basic भी हम लोग complete कर चुके हैं आज हम लोग देखते हैं computer के प्रकार types of computer देखते हैं computer कितने प्रकार की होते हैं तो देखिए computer के प्रकार को अगर देखा जाए तो एक होता है अनुप्रियोग याने प्रियोग के अधार पर याने कैसे काम की जाधार पर अनुपरियोग ने काम के जाधार पर देखे परपस के जाधार पर तीन प्रकार के computer होते हैं ठीक है पहला होता है analog computer दूसरा होता है digital computer और तीसरा होता है hybrid computer साथ में आज question भी करेंगे हम लोग ठीक है पर दिस्तार से चर्चा करेंगे तो पहले आप समझे सबसे पहला हमारा analog computer क्या होता है तो analog computer यह जो भौतिक राशियां होती है न हमारे पास जो physical quantities होती है भौतिक राशियां तो भौतिक राशियों को जो चेंज करता है यह भौतिक राशियों को जो जो इसको convert करने के काम करता है वैसे computer को analog computer करते हैं जैसे आप देखे हमारे पास कई भी फिस्कल कॉंटिस है जैसे ताप होता है जैसे आप लोगों ने देखा होगा हमारे हमारे गाडियों में एक आपका माईलो मीटर वगरा लगा होता है तो वो एक प्रकार का आप समझ सकते हैं जैसा ही है चोटा रूप है तो आपने जितना भी जिसमें काटे लगे होते हैं सुई लगी होती है या फिर आपका जैसे रनिंग मसीनन होता है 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 ना दोड़ते हैं जिस पे तो वो सब किस पे आजाएगा वो एनला कंप्यूटर का ही एक फॉम है जो हमको इसकी गर्णा करके हमको उसका रिजर्ड जो है वो डिजिक्तल फॉम में देता है उसके बाद देखिए बिस्टल कंपूटर जो हम लोग यूस करते हैं जो बाइ प्रयोग होने वाले जितने भी कंप्यूटर है, वह सारे के सारे digital computer ही हो है, साथ-साथ, जितना भी आप workstation या फिर आप offers में use कर देखते हैं, सारे computer कैसे होते है digital computer होते है, आज कि computer digital ही होते हैं, जिसे होता है 0, 1 यानि binary भासा में जो काम करते हैं या machine भासा में जो काम करते हैं उनको हम लोग digital computer कहते हैं ठीक है? जो digitally अपना work करेंगे उसके बाद एक hybrid computer नाम से इस परस्ट है hybrid यानि जो आपका analog computer और digital computer दोनों का काम कर सकते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं? hybrid computer कहते हैं ठीक है? जनरली सुपर computer बगरा कर लेते हैं तो hybrid computer क्या होते हैं? जो analog भी काम कर लेगा digital का भी काम कर लेगा उसी को क्या बोलेंगे हम लोग? आपका hybrid computer कहते हैं यह इस तरह से या रखेगा अनुप्रियोग के अधार पर पर काम करने के अधार पर computer तीन प्रकार के होते हैं पहला analog computer, दूसरा digital computer और तीसरा hybrid computer जो दोने काम करते हैं इसके बाद देखिए उसके बाद देखे, size के अधार पर देखे, आकार के अधार पर तो computer के वो खिरूप से 4 है और भी प्रकार हो जाएंगे ठीक है देखो सबसे आपका वैसे तो palm top ठीक है laptop ठीक है वो हो जाता बट इसमें देखा जाए micro computer micro computer जो हम घरों में use करते हैं single use होता ना घरों में तो घरों में प्रेयोग होने वाले जो computer होते हैं उसको हम लोग क्या बहुते हैं micro computer करते हैं यह जो है VLSI और ULSI ultra large scale integration आपने सुना होगा पहले मैंने पढ़ाया है और very large scale integration यह सारे पर जो based होते हैं यह सारे computer क्या होते हैं हमारे जो यह सारे PC जो होते हैं वो सब क्या होंगे micro computer कहलाते हैं है याद रखना है तो micro computer जो हमारे घरों के PC होते हैं VLSI होते हैं USLI होते हैं यह सारे computer micro computer इससे भी छोटा जाओगे ना तो laptop आएगा laptop उसके और छोटा आएगा तो palm top आएगा ठीक पाँम टॉप आएगा तो यह सब इस तरह से और छोटे होती है ठीक हैं नोटपड आएगा त्टिक micro computer उससे थोड़ा सा बड़े हो जाएगा कों सो जाएगा forming computer हो जाएगा याद याद computer में एक से एक से ज़्यादा लोग एक साथ काम कर सकते हैं ठीक है एक साथ काम कर सकते हैं है ना कोई वर्क रिस्टेशन हो गया वहाँ पर इसका प्रियोग बेरा करते हैं एक बड़े office में भी अपका mainframe computer यूज किया जाता है तो यहाँ रखेगा micro computer फिर उसे बड़ा mini computer फिर main mainframe computer और उस सबसे बड़ा कोन हो जाएगा super computer super computer जो होते हैं साइस में बहुत बड़े होते हैं इनका processing बहुत advanced होता है तो super computer को थोड़ सब्सक्राइब से देख लेते क्योंकि यहाँ से प्रश्ण पूछे जाते हैं तो पहले आप size देखेगा ठीक है सबसे छोटा आ जाएग आपका पांटाप, laptop, mini computer, micro computer, mini computer, mainframe और super computer, super computer की बात करें तो सबसे पहले super computer को CRC, Cray Research Company ने सबसे अमेरिका की company थी इसने super computer का विसकार किया था, बनाया था 1976-79 के बीच यह जो है एक super computer develop किये गए थे, तो यहाँ रखे CRC, CRC, Cray One बोलते हैं, ठीक है, Cray One, Cray Research Company 1976-79 के बीच यह बना था, और बनाने वाले कों थे, USA के लोग थे, तो super computer पहला Cray Research Company के दोबारा develop किया चार, आईए देख लेते हैं, हमारे, आप super computer की बात करें तो हमार से कम देश हैं, जो super computer develop कर पाए हैं, है न, और इसमें भारत भी एक सामिल है, तो खुशी की बात है, देखे जैसे, विशु का प्रतम super computer Cray One Research Company ने, CRC ने बनाया था, CRC, है न, Cray Research Company ने बनाया था, जो की अमेरिका की थी, ठीक है, 76-79 के बीच में यह बनाया था, ठीक है, इ ठीक है, मैं आगे समझाओंगा, बीच से आपको समझाओंगा, यह 64-bit पर काम करता है, ठीक है, 32-bit भी होता है, ठीक है, तो यह इसकी जो काम करने के परास है, लेंथ है, 64-bit तक जाती है, तो 64-bit पर काम करता है, हम लोग normal अपका normal गढ़ना कर लेते हैं, ठीक है, seconds में, इसक इसकी गढ़ना जो है, flops में होती है, ठीक है, जैसे microsecond में हम लोग गढ़ना कर लिए, nanosecond में गढ़ना कर लिए, यह से भी तेज होती है, flops, ठीक है, floating point operations per second, full form भी पूछा जाता है, flops की floating point operation per second, इसकी गढ़ना होती है, second के भी बहुत छोटे हिससे, बहुत तेजी से इस अभी सबसे बड़ा computer जो है, frontier है, मतलब सबसे आपका क्या ख़सकते हैं, तेज सूपर computer कौन सा हो गया, frontier है, कैसे नापे, तो उसके आपका किसे लगे flops है, speed कितनी है, उसकी speed जो है, 1.1 peta flops आई है, ठीक तेज से पता चला है, कि यह अभी वरतमान में सबसे तीज सूपर computer frontier हो गया, USA का, तो USA का frontier जो है, अब सबसे तेज सूपर कम्पूटर अभी वरतमान में है, तिल इस देद तक, ठीक है, 1.1 peta flops में, इसकी speed है, इसको यह रखना है, भारत में ने भी ओहत अच्छी उनती की है, भारत में अगर देखा जाए, तो परम सीरिस के computer, जो है, अच्छा करते हैं, भारत के सूपर कम्पूटर की बात करें, तो देखे, बहुत सारे हम लेगों ने सूपर कम्पूटर बनाया, ठीक, अभी भी बहुत पीछे है, ठीक, टॉप 100 में नहीं आते, लौप 50 में नहीं आते हैं हम लोग वैसे तो, ठीक, बट फिर भी देखे 1980 के पास, आसपास, नाल जो कंपनी, National Aeronautic Limited, ठीक है, यह लाब, नाल जो है, इसने फ्लो सालवर नामा की कम्पूटर मनाया था, यही फर्स्ट है, अच्छली, है ना, यह प्रथम था, मगर क्या है, यह क्योंकि विवस्थी दुरुप से नहीं बना था, अपने ट्राइल के basis पर बनाया था, इसलिए इसको प्रथम नहीं माना जाता है, इससे भी बात में, आपका बनाएगा परम, परम सीरिस के कम्पूटर, परम सिद्धी, परम युवा, परम 8000, परम शिद्धी, युवा, ठीक है, यह जो है, सी डेक ने बनाया है, ठीक है, इसको यार रखेगा, यह सरकारी कम्पनी है, पूणे में, ठीक है, पूणे, तो सी डेक ने क्या बनाया है, परम सीरिस के कम्पूटर बनाया है, सीरिस जो है, परम यह बहुत सारे है, परम 8000 है, परम 1000 है, तो सी डेक, सेंटर for development of advanced computing, ठीक है, इसको यार रखेगा, इसका full form पूछा जाता है, क्या परम 8000, इसलिए यह पहला हमारा सूपर कम्पूटर माना जाता है, बट ऐसे देखा जाता है, तो अनुविश्थी रूप से flow solver जो है, वो पहला हमारा computer था, सूपर कम्पूटर, उसके लाब देखे, यह याद रखेगा, एका, एका सीरिस के कम्पूटर जो है, टाटा ने बनाया है, ठेक है, एका सीरिस के कम्पूटर किसे बनाया है, टाटा ने बनाया है, साथ साथ आपको जा रखना है, अनुपम सीरिस के कम्पूटर, नाम इधार में छोड़ देंके चल जागा, अनुपम सीरिस के कम्पूटर जो है, भाभा अटॉमिक रिसर्स सेंटर ने बन प्रतियूस प्रतियूस हो गया आदित्य हो गया मिहीर हो गया यह तीन नाव या रखेगा प्रतियूस आदित और मिहीर यह किस ने बनाया है प्रतियूस आदित और मिहीर कई बार क्या हो गया प्रतियूस आदित और मिहीर यही आपका सूपर कम्पूटर के बारे में इतना आज आपको पढ़ना है तो यह हमारा हो गया कम्पूटर के प्रकार आई इस रिलेटे जो है कोशन लोग करते हैं देखते हैं सबसे पहले घरों में क्यों किये जाने वाले आधुनी कम्पूटर कौन से होते हैं एनलाग कम्पूटर हम लोग जनरली यूस नहीं करते हैं डिस्टल कम्पूटर जी विलकूल क्वांटम कम्पूटर बताजेते हैं भविष में यूस किए जाने वाले कम्पूटर को ख्भांटम करते हैं मैंने मताया है कोशन सी कई आचर निकल जाएंगे और सुपर फेसं नाभी तो हम लोग घर में कहां नाल ने बनाया है, कौन सा जाएगा अनुपम सीरिस के जो computer है, वो किसने बनाया है, तो super computer जो है भाबा, atomic, research ने बार्क ने बनाया है ठीक है निमलिक ने कौन सी भाबा, परमाणों और संधान के इंद वारे विक्सित super computer, repeat होगा question कौन से हो जाएगा अनुपरम सीरिस के एक सांसित की है right in Montana ₹ इसका भारत में सुपर油 прим का निर्माट इस ने किडाया तै मैं अभी बताया कहा पर है सलस्ता चमीट का है पूण में अब को जाएगा ठीक है दो सलस्ता है एक C date is C. देख जो है वो कहां पर है पूरे में और C. जो है वो कहां पर है दिली में है तो परम कान्ती बिल्कुल पूरम यूंवा परमाधा पदम पदम ठीक है परम पदम यूवा परम कान्ती पहला पहला computer ही है इसको तो माना जाता है तो यह तीनों है वो नहीं है ठीक पर में बहुत सारे है super computer की गति किसमें नापते है तो बिल्कुल बता दिया था पहले बता दिया था फ्लॉप्स में floating floating point floating point operations per seconds में नापते है ठीक है उसके वाद इविश्च्व के प्रथम super computer का निमाड किया गया था IBM के दोरा CRC के दोरा ठीक है IBM international business machine इसके दोरा तो नहीं किया गया था किसी रेक के दोरा हमारा बना है CRC यह रखेगा CRC के दोरा किया गया एक कोशिन सारे आये हुए question है तो ध्यान से बनाइएगा easy रहते हैं एक पर आप topic पढ़ लेंगे चोटा चोटा topics रहते हैं और उसके बाद question बहुत आसानी से बन जाएंगे आपके निमिने तो कौन सा computer का प्रकार नहीं है mini computer आपका है बिल्कुल super computer है mainframe computer भी है copper frame computer जो है यह अपका computer के प्रकार नहीं है next देखे सबसे कम जानने में आया computer कौन सा है super computer digital computer micro computer analog computer सबसे कम जो हम लोग कौन सा computer use करते हैं तो analog computer use करते हैं इसमें से कौन कोई एक टेज और महंगा computer कौन सा है तेज भी हो और महंगा भी हो बिल्कुल जान नहीं रहे हो परशनल computer तो नहीं होता हो तना laptop भी ठीक है super computer notebook सबसे जो है आपका तेज भी होगा और महंगा भी होगा हमारे घर घर की बस की बात नहीं है घर के बरोबर हो जाएगा वो तो है ना तो यह आपका इसको या लखना नहीं है या लेके देखिए super computer के बहुत सारे नाम है seridia है frontier अभी बताए त्वाहीन है चाइना का है पहले वो था तेज रमन जो है अभी super computer नहीं है है ना रमन जो है उसका रमन प्रभाव अलग चीज है वो करणों पर आया था तो रमन super computer से related नहीं है ठीक है इनमें से कौन सा सबसे छोटा computer है notebook desktop laptop workstation देखे वो workstation बड़ा होता है ठीक है desktop PC वाला हो गया ठीक है laptop और laptop से भी छोटा कौन सा जागा notebook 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 सबसे छोटा हो गया हाथ में रखते हैं जिसको हैना हाथ में रखते है notebook वाला तो notebook हो गया उसके बाद palm टॉप हो गया उसके बाद micro हो गया मीनी हो गया में फ्रेम हो गया और उसके बाद आपका micro में यह desktop आ जाएगा गीगा tips निम निम से समझ देखिए यह जो गीगा tips है ना इस इसी क्या करते हैं computer की speed को नापते हैं मतलब computer के speed flop से में नापते हैं यह machine के द्वारा नापा जाता है यह किसे है super computer से related या रखना है यह थोड़ा सा याद रखेगा आपका गीगा जो tips है यह super computer के गती नापने में प्रयोग किया जाने वाला machine है ठीक है यह आपका गीगा tips और T EPS super computer की गती नापता है इसे related है यह बागी से काम देना नहीं super computer के लिए सब लंबाई की पराश होती है अभी बताया थे सबसे बड़ा पराश होता है कितना ना 64 video का होता है ही ना 64 video की वह काम करता है एक साथ 162 video ओर कर सकता है तो 64 video कांपरों कहों सथा प्रतियूस कि कीसे की चोर्हों के अ कि सगाल को दिए के मिश्राइल को दिए गया पंड़ोंबी सूपरकुट्र प्रतियूस अभी भी बताय प्रतिउस computer क्या है सूपर केम्पूटर है IIMB ने वो किया था ठीक है भारत का प्रथम सूपर कम्पूटर कौन सा था परम युवा सागा इमें से को नहीं परम 8000 को प्रथम प्रथम माना जाता है ठीक है क्योंकि विवस्थी दुरूप से सबसे पहला हमारा कौन सा है परम 8000 सी देख ठीक और ला हमारा छोटा सा टॉपिक था कम्पूटर के प्रकार से रिलेटेड नेक्स टॉपिक में हम लोग इन्पूट आउट्पूट और कम्पूटर की और भी चीजे जो है उसको डिसकुस करेंगे आज के लिए नहीं रखते हैं थैंक्यू